Love Infinite में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो सवाल ले लेते हैं सबसे पहले सुमित कलसान जी का। उन्होंने ये पूछा है, जीवन मरण के ऊपर ही कुछ पूछा है, वो भी ट्विन फ्लेम के। तो उन्होंने ये पूछा है कि ट्विन फ्लेम्स जब रीइंकार्नेट होते हैं तो फिर क्या दोबारा इस जन्म में मिल, मिलने के बाद या फिर ना मिलने के बाद भी क्या री इनकारनेट दोबारा से होते हैं, या फिर वहीं स्पिरिट वर्ल्ड में रह जाते हैं, या या स्पिरिट गाइड्स बन जाते हैं, या क्या है क्या नहीं। तो उसके बाद भी क्या होता है और क्या फिर नेक्स्ट जन्म में मिलते हैं, इस तरह के जन्म जन्म के सवाल इनके बहुत थे। तो मैं यही कहना चाहती हूँ, अगर आपका भी यही है सवाल तो ये इसका आंसर यही है कि देखिए, ट्विन फ्लेम जर्नी एक कॉन्सेप्ट है। जैसे Soulmate एक कॉन्सेप्ट है, इसी तरह से ट्विन फ्लेम्स भी एक कॉन्सेप्ट है, शिव शक्ति भी कॉन्सेप्ट है। जो चीज़ ट्रेंड में चल रही है उसको उसको लोग देखने सुनने लगते हैं, बहुत ज़्यादा ही तवक्को तवज्जो देने लगते हैं। असल में ट्विन फ्लेम्स तो हम सभी हैं वैसे देखा जाए तो, क्योंकि ये पास्ट लाइफ कनेक्शन होता है। पास्ट लाइफ में हमारा किसी न किसी के साथ तो सोल कनेक्शन रहता ही है, ठीक है ना। तो कुछ जो पर्टिकुलर ट्विन फ्लेम्स के योग होते हैं वो अलग चीज़ है, वो अलग चीज़ है, लेकिन ये कॉन्सेप्ट है, इस चीज़ को ऐसे समझिए। हैं तो बेसिकली हम ह्यूमन बीइंग, असल में तो हम हैं इंसान। तो इंसान अगर हम हैं तो हम ये क्यों सोचें कि ट्विन फ्लेम अगले जन्म में क्या बनेंगे, Soulmate बनेंगे, वो बनेंगे। ये तो कैटेगराइज हमने कर रखा है, ईश्वर थोड़ी ना इस तरह से कर रहे हैं। असल में तो हमने हमारे कर्म को ही निर्धारित करके हम वापस आते हैं ना। हम ही स्पिरिट वर्ल्ड में अपने आप को सज़ा देते हैं और अगले जन्म को निर्धारित करते हैं कि अब हमने इस जन्म में इस तरह से करना है। और भी प्रदीप जी का भी एक सवाल था, उन्होंने ये कहा था, क्या पूछा था उन्होंने, ये पूछा था कि, आ, कि क्या ट्विन फ्लेम्स और सोलमेट्स जस्ट कॉन्सेप्ट है ना, आ, ये तो भाई कैसे भी हो सकता है। तो सवाल मैंने नोट नहीं किया हुआ इसलिए प्रॉपरली मैं बोल नहीं पा रही हूँ। उनका यही कहना था, हाँ, उनका यही कहना था कि twin flames like attracts like वाली बात बताई थी, बोली थी उन्होंने। तो मैंने कहा था वीडियो में बताऊंगी। तो प्रदीप जी आपका सवाल का ये आंसर है कि उन्होंने, आपने ये कहा था कि ट्विन फ्लेम्स को ट्विन फ्लेम ही अट्रैक्ट करता है, है ना। देखिए ऐसा भी नहीं है, क्योंकि अगर एम्पैथ है, एम्पैथ अधिकतर डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी में होती हैं, तो डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी और एम्पैथ एनर्जी एक बंदे में, एक लड़का एक लड़की में हो सकता है, जो कि अपने अपोजिट को भी अट्रैक्ट कर सकता है, जैसे नार्सिसिस्ट को।
तो उन्हें उस, क्योंकि नार्सिसिस्ट बहुत ही प्ले बॉय टाइप के होते हैं और डुअल नेचर के होते हैं और बाहर से कुछ अंदर से कुछ होते हैं ना, तो बाहर से बहुत ही प्लीजिंग, प्लीजिंग पर्सनालिटी दिखाते हैं, बहुत ही प्लीजेंट माहौल दिखाते हैं अपना, बहुत कुछ, सब कुछ इल्यूजन और झूठ होता है उनके साथ। तो आप जो डिवाइन फेमिनाइन या फिर एम्पैथ या फिर ट्विन फ्लेम होते हैं तो वो नार्सिसिस्ट पे अट्रैक्ट हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि ट्विन फ्लेम ट्विन फ्लेम को ही अट्रैक्ट करेगा। एग्जैक्टली ये बात तो बिल्कुल सही है, मैं आपकी बात को बिल्कुल भी एग्री कर रही हूँ, बिल्कुल एग्री कर रही हूँ कि लाइक अट्रैक्ट्स लाइक, आप जैसे हैं वैसे। देखिए अब हम ट्विन फ्लेम मिलते हैं तो फिर डीएम अलग होता है और डीएफ की एनर्जी अलग होती है। डीएफ बिल्कुल देती देती है और वो सिर्फ लेते लेते हैं डीएम, है ना। तो फिर हम कहाँ अट्रैक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को? वो तो लेने वाले हैं, हम देने वाले हैं। तो लाइक अट्रैक्ट्स लाइक वाला सोल्यूशन का क्या मतलब हुआ? इसको और डीप में लेके जाइए तो ये समझिए कि डीएम बार बार लेने की ही उसमें क्यों रहते हैं और आप डिवाइन फेमिनाइन सब कुछ जानते हुए गिविंग की ही एनर्जी में क्यों रहते हैं? दोनों के अंदर लैकिंग ऑफ समथिंग होता है, है कि नहीं? इसीलिए लैक अट्रैक्ट्स लैक, ठीक है, समृद्धि अट्रैक्ट्स समृद्धि, अबंडेंस अट्रैक्ट्स अबंडेंस। अगर आपके अंदर आपकी सोल, आपका मन बिल्कुल गरीब दिख रहा है, लेकिन सोल ऐसी लगती है आपको कि यस I am, मैं बहुत अमीर हूँ, मैं दिल से अमीर हूँ, मैं सोच से अमीर हूँ, मैं हर चीज़ से अमीर हूँ, अफ्लुएंट हूँ, अपने आप में, अपने शरीर में, अपने मन में, अपने दिमाग में, तो आप ऐसे ही लोगों को अट्रैक्ट करेंगे। तो इसीलिए तो ट्विन फ्लेम जर्नी में बहुत से Karmic और नार्सिसिस्ट मिलते हैं और धीरे-धीरे वो छटने लगते हैं ऑटोमेटिकली। आपसे लड़ लेंगे या आप उनसे लड़ लेंगे या वो आप तरक्की करेंगे तो वो अपने आप पीछे से चुपचाप पतली गली से निकल जाएंगे। क्या रीज़न है? रीज़न यही तो है, लाइक अट्रैक्ट्स लाइक। आपकी जो एनर्जी जैसी जैसी बढ़ती जाएगी ऊपर की ओर, आप ऐसे ही लोगों को अट्रैक्ट करते जाएंगे, है कि नहीं? अगर आपकी मेंटालिटी विक्टिम मेंटालिटी है इस टाइम, आपकी एनर्जी विक्टिम मेंटालिटी की है, तो आप विक्टिम मेंटालिटी के ही लोगों को अट्रैक्ट करेंगे। पता नहीं लगता कि जैसे कि आ, संगति से देखकर हम कहते नहीं कि ये ये इसका दोस्त है तो इसकी संगति में मत रहो। क्यों? क्योंकि ये ये ऐसा है तो इसका दोस्त कैसा होगा। इसका रीज़न क्या है कि इसकी एनर्जी ऐसी है तो इसकी साथ वाले दोस्त की भी एनर्जी वैसी ही होगी, क्योंकि उसके लाइक्स डिसलाइक्स सेम होंगे ना, इसीलिए। लेकिन जब एक दोस्त अपने आप को जागृत करके ऊपर की ओर बढ़ाता है तो जो दूसरा नीचे रह जाता है वो ये कहता है यार तू तो बदल गया है, लेकिन अगर वो अपनी एनर्जी को ऊपर नहीं करे, एनहेंस नहीं करे, अच्छी आदतें ना बनाए, ना बिल्ड करे, तो वो नीचे ही रह जाएगा और वो कहेगा हाँ मैंने तो छोड़ दिया, ये तो बहुत बदल गया है। तो वो अपनी ही एनर्जी का किसी और को ढूंढेगा, तो वो लाइक अट्रैक्ट्स लाइक उसके लिए हो जाएगा। और आपके लिए क्या होगा, जब आप आपसे आपको वो छोड़ देगा तो आपको भी उनको छोड़ने में कोई तकलीफ़ नहीं होगी, क्योंकि आप समझेंगे कि अरे ये तो समझ ही नहीं रहा है तो मैं क्यों इसको समझाता रहूँ, जिसे प्यास नहीं है मैं क्यों उसे पानी पिलाता रहूँ। तो फिर आप आगे बढ़ जाएँगे, आप अपनी सोल मिशन पे चले जाएँगे, आप स्पिरिचुअल जर्नी पे चले जाएँगे। जब आप स्पिरिचुअल जर्नी पर जाने लगेंगे तो आपको उसी तरह के लोग मिलने लग जाएँगे जो कि स्पिरिचुअल जर्नी को सीख कर रहे हैं। और जब सीकिंग के बाद आप और ज़्यादा आगे बढ़ चुके होते हैं, मान लीजिए आप एक गुरु की या, या एक मैनेजमेंट की पोस्ट पर पहुँच गए स्पिरिचुअल जर्नी में ही, तो आपको उसी तरह के लोग मिलेंगे, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि छोटे या निचली एनर्जी के लोग नहीं मिलेंगे, वो भी मिलेंगे, लेकिन आप उन्हें समझ जाएँगे या फिर आप उन्हें गाइड करने लायक हो जाएँगे। और आप उन्हें इतनी अच्छे से गाइड करेंगे क्योंकि आप समझेंगे कि अरे यार कभी मैं भी तो इसी एनर्जी में था या थी। तो यही मैं कह रही हूँ, जब मेरी भी विक्टिम मेंटालिटी थी तो मुझे इसी तरह के लोग दिखते थे। हाँ बेचारी, ओहो कुछ नहीं कर सकते, क्या करें ना, कुछ नहीं कर सकते, जॉब नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, सब कुछ छोड़ छाड़ के बैठ गए और झाड़ू पोछा बर्तन कर रहे हैं। <laughs> तो हम दूसरे को सह रहे हैं, इसीलिए हम सिर्फ नीचे वाले काम कर रहे हैं। <coughs> सॉरी <coughs> सॉरी तो आप ये सोचने लगते हैं कि जब आप छोटे काम कर रहे होते हैं और आपकी आत्मा कहती है नहीं मुझे सिर्फ झाड़ू पोछा बर्तन ही नहीं करना है, मुझे और आगे बढ़ना है, ये मैं कर रही हूँ फॉर द टाइम बीइंग क्योंकि मेरे साथ अभी इस तरह से हो रहा है, लेकिन मुझे ये नहीं करना है, मेरी ये सोल मुझे गवारा नहीं करती, तो फिर आप आगे बढ़ते हैं। जब आगे बढ़ते हैं तो इस तरह के लोग जो आपको दबा रहे हैं, सप्रेस कर रहे हैं, नार्सिसिस्ट हैं या Karmic हैं, वो अपने आप पीछे होने लगते हैं। वो आपकी इतनी अच्छे सुंदर ऑरा से डरने लगते हैं, फिर वो आपको उस तरह से मारते पीटते या कटाक्ष नहीं करते हैं, दूर से बोलेंगे, फिर दूर से बोलेंगे और एक ना एक दिन दूर हो जाएँगे। टाइम लगता है, सालों लगते हैं, लेकिन आप खुद समझ जाएँगे कि आ वाह, मैंने अपने आप को थोड़ा सा हिम्मत बंधाई, मैंने ईश्वर से थोड़ा सा हाथ ऊपर फैलाया कि हे ईश्वर मेरा हाथ पकड़ ले, मुझे इस दलदल से निकाल दे, और ईश्वर ने मुझे खींच के निकाल दिया, कुछ ही दिनों में, कुछ ही महीनों में, कुछ ही सालों में। बस वो मेरी बुद्धि के अनुसार ही है कि मैं सालों, मुझे सालों लग गए, है ना, सबकी अपनी बुद्धि के अनुसार है। ऐसे ही ट्विन फ्लेम जर्नी में मैं जब थी तो मुझे तो नहीं पता था ना, मुझे तो जस्ट 2017 में के एंड में पता चला। फिर 18 से लगातार वीडियोस देखती रही, लगातार, फिर समझती रही। एक तरह से ये स्टडीज़ थी, वीडियोस की, ब्लॉग्स की, बुक्स रीडिंग करा।
बहुत कुछ है। अब आप कहेंगे ट्विन फ्लेम से रिलेटेड कोई बुक बता दीजिए, तो कोई एक बुक तो है नहीं जिसमें कि सारे सिम्टम्स आ जाएं, सारे स्टेजेस आ जाएं, क्या करना है, क्यों करना है, डू डूज एंड डोंट्स आ जाए, प्रोज एंड कॉन्स आ जाए, वो सब कुछ एक बुक में नहीं है। सब अपनी स्टोरीज़ लिखते हैं, अपनी लाइफ स्टोरीज़, तो उसमें से आप एक दो बातें जान सकते हैं। तो अगर इतनी किताबें मैं बताऊंगी तो वो बहुत हज़ारों का खर्चा हो जाएगा आपका, क्योंकि अमेजन पे दो दो तीन तीन पाँच पाँच हज़ार की भी ट्विन फ्लेम से रिलेटेड या पर्टिकुलर एक टॉपिक पर, जैसे कि डिवाइन मस्कुलाइन की एनर्जी, डिवाइन मस्कुलाइन का एक्सपीरियंस, तो इस तरह में बहुत सारा पैसा लग सकता है, टाइम लग सकता है। तो यहाँ छोटे-छोटे अपने एक्सपीरियंसेस के साथ-साथ जो भी मेरा ये नॉलेज मैंने इकट्ठा किया है, तो मुझे लगता है कि ये आपको देना ज़रूरी है छोटी-छोटी वीडियोस के माध्यम से और प्लस मेरे एक्सपीरियंस के माध्यम से। और हिंदी लैंग्वेज ऑलरेडी है ही, थोड़ा बहुत हिंदी इंग्लिश मिक्स है, तो सभी समझ सकते हैं और जान सकते हैं। तो इसी से आप इन्हेंस होइए, समझिए और नोट डाउन भी कर सकते हैं कि क्या पॉइंट बताए हैं, क्या कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप आगे बढ़ सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही कि देखिए, जन्म मरण के बारे में ज़्यादा मत सोचिए, जो भी है प्रेजेंट में रहिए। अगर मैं कहूँ कि पास्ट में ये हुआ था, पास्ट में हुआ था, आप पास्ट में जीने लग जाएंगे। और मैं कहूँगी फ्यूचर में ये होगा, रीयूनियन हो सकता है, अगर अगले जन्म में ये होगा वो होगा, ये बेकार की बातें हैं। अगले जन्म का मैंने तो नहीं देखा ना, और किसी किताब में भी नहीं है। तो जब कहीं पे किसी बुक में या किसी साइंटिस्ट ने भी नहीं बताया कि ट्विन फ्लेम जन्म लेके आगे ले, अगले जन्म में क्या करेंगे, तो फिर उन्हें भी नहीं पता, तो how can I tell you. <laughs> तो मैं भी नहीं बता सकती हूँ ना। तो मैं बस यही कह सकती हूँ कि आज में जिए, प्रेजेंट में जिए। आज का दिन अच्छा, आज का एक घंटा आपका अच्छा, तो अगला एक घंटा भी अच्छा। आज के 24 घंटे अच्छे, अगले 24 घंटे भी अच्छे जाएंगे। अगर आपने अपने माइंड के लिए काम किया, अपनी सोल के लिए काम किया, अपनी बॉडी के लिए काम किया। योगा मेडिटेशन किसके लिए? डीएम के लिए थोड़ी ना करना है, अपनी माइंड एंड बॉडी के लिए करना है। Got it? तो यही आपने काम करना है। और दूसरा यही मैं बता रही हूँ प्रदीप जी को भी कि हाँ, लाइक अट्रैक्ट्स लाइक होते हैं। Soulmate Soulmate को लाइक करता है, पसंद कर देता है, उससे ही शादी हो जाती है, या बॉय या क्या बोलते हैं, फ्रेंडशिप हो जाती है, और ट्विन फ्लेम ट्विन फ्लेम से मिल जाते हैं, क्योंकि कुछ ना कुछ लैकिंग होता है तो ट्विन फ्लेम ट्विन फ्लेम से मिल जाते हैं। Soulmate Soulmate से क्यों मिलते हैं? उनको सब कुछ सुहाना लगता है, सब कुछ अच्छा लग रहा होता है, अच्छे Soulmate हैं तो अच्छे लोग मिल जाते हैं। तो इसी तरह से एग्जैक्टली प्रदीप जी का भी आंसर बिल्कुल सही है कि हाँ, लाइक अट्रैक्ट्स लाइक होते ही हैं। तो आप अपनी एनर्जी को इतनी हाई कीजिए कि आपको अच्छे लोग मिले। हो सकता है आप ये चाहते हो कि मुझे ना ओबामा से मिलना है एक दिन, मुझे किसी बहुत बड़े गुरु से मिलना है एक दिन, लेकिन मैं तो, मेरी तो एनर्जी इस लायक नहीं है, वो तो दूर से ही भगा देंगे, कौन है भाई। तो अपनी एनर्जी को इस तरह से क्यों ना हाई करें कि आप किसी ना किसी दिन ओबामा के सामने बैठ जाएं, या जिन गुरु को आप चाहते हैं, दूर से देखते हैं और बहुत दूर रहते हैं, उनके सामने भी, उनके समकक्ष भी, उनकी आंखों में आंखें डाल के भी आप उनके चरणों में बैठकर उनका ज्ञान प्राप्त कर सकें। तो यही है अपने आप को सुधारने और संभालने की techniques. Thank you so much सवाल पूछने के लिए, और आशा करती हूँ सवाल के जवाब आपको पसंद आया होगा और आगे ही अपनी जर्नी को इसी तरह से बढ़ाते रहें और सवाल ज़रूर पूछते रहें ताकि आप भी आगे बढ़ें और मैं भी आगे बढ़ूँ। Thank you, thank you so much. हर तरह से लाइक, शेयर, डिसलाइक और सब्सक्राइब व्हाटएवर। हाँ, ये डिसलाइक के लिए मुझे कोई परेशानी नहीं है, बस मैं ये इसलिए बोल देती हूँ कि मैं आपकी इस लाइक, इस पसंद और नापसंद को भी स्वीकार करती हूँ। मैं अपने आप को इन्हेंस कर रही हूँ इसलिए बोल रही हूँ, ताकि मेरे अंदर किसी तरह का स्पिरिचुअल ईगो ना आए। क्योंकि हर एक बंदा जो भी वीडियोस बनाते हैं, कोई भी कैटेगरी के हों, जो भी अभी यूट्यूबर है, बहुत मेहनत से बनाते हैं, बहुत मेहनत से बनाते हैं, बहुत मुश्किल से टाइम निकलता है, निकालते हैं, हर चीज़ मैनेज करते हैं। एक तरह से ये वीडियो फिल्म मेकिंग ही हो जाती है, प्रॉपर लाइट, प्रॉपर साउंड ठीक से आए और आसपास की आवाज़ें भी ना आए, तो ये बहुत बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं और उस समय उस मूड को भी बनाना पड़ता है। मूड भी तो होना चाहिए ना उस तरह का, और उस समय आपके पास टाइम भी होना चाहिए वीडियो बनाने का। तो बहुत मेहनत से बनता है। अगर कोई डिसलाइक करते तो लास्ट ईयर मुझे लगता था यार इतनी मेहनत मैंने करी, बिल्कुल सही जानकारी दी, डिसलाइक्स क्यों आ रहे हैं। ये धीरे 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 आप अपने आप को सुधार सकते हैं। और इसी तरीके से इसलिए मैं आप सभी का धन्यवाद करती हूँ, क्योंकि ये सब आपके ओपिनियंस हैं। आज ऐसे हैं तो कल आगे सुधरेंगे, तो इसलिए मुझे कोई दिक्कत नहीं होती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं वाकई आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। सब कुछ आप वीडियो से देख रहे हैं, समझ रहे हैं, और लाइक शेयर डिस्क्राइब, क्या बोलते हैं, सब्सक्राइब और लाइक्स एंड डिसलाइक जो भी करते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद है, ठीक है। और बस इसी तरह से खुश रहें, शांत रहें, अपने आप को आगे बढ़ाते रहें। Thank you, thank you so much. सवाल करना ना भूलें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के दीजिए, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा फ़ोन नंबर लिखा हुआ है, WhatsApp number है, आप voice call पर भी मुझसे टैरो रीडिंग ले सकते हैं और इसी तरह से व्हाट्सएप पे video call कर सकते हैं, इससे टैरो रीडिंग ले सकते हैं। और उसका फ़ी ओनली पंद्रह सौ रुपये है, क्योंकि फर्स्ट जून से बढ़ा दिए गए हैं चार्जेस। और ASTROLOGY का भी पंद्रह सौ रुपये है, जो कि फुल Kundli Analysis है, जिसमें पाँच सात सवाल आप पूछ सकते हैं। और एक ये बात है कि ASTROLOGY में सिर्फ एक सवाल पूछना है, जैसे कि घर, ट्विन फ्लेम, मैरिज, व्यवसाय, बिजनेस सब कुछ अच्छा चल रहा है, लेकिन एक पर्टिकुलर चीज़ पूछना है कि मैम प्लीज़ बताना पितृदोष तो नहीं है, या हम प्लीज़ बताना कोई, अम, पित-, क्या कहते हैं ब्लैक मैजिक तो नहीं है, या फिर एक चीज़ बता दीजिए कि फॉरेन टूर कब लग सकता है, क्या वो यात्रा ही होगी या वहाँ पे जाके बिजनेस करना होगा और कब हो सकता है, टाइम पीरियड बता दीजिए। तो एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए भी आप एस्ट्रो रीडिंग ले सकते हैं। और टैरो रीडिंग के लिए आप हाफ एन आवर की भी रीडिंग ले सकते हैं। फुल आवर के लिए पंद्रह सौ रुपये है, हाफ एन आवर के लिए only eight hundred I N R only. ठीक है, thank you, thank you so much, bye.